मुंबई से सटे भिवंडी में एकल इमारत गिरने से तीन लोगों की मौत हो गई लगातार रेस्क्यू ओपरिशन जारी है सेम एकनाश शिंदे घटनाशल पर पहुँचे और साथी अस्पिताल जाकर घायलों का हाल चाल भी जाना अब तक 14 लोगों का रेस्क्यू किया गया है सेम ने मृत्यकों के परिशनों को 5-5 लाक रुपे मौज़ा देने का ऐलान किया और साथी उन्होंने डियेम और संबंधित अधिकारियों को उन्हें इमारतों के सर्वे कराने के निर्देश दिये जो बेहत खतरनाग बन चुकी है दो तस्वीर हैं आपकी टीवी स्क्रीन पर पहली तस्वीर में आप सीम शिंदे को देख सकते हैं जो घटना इस तल पर पहुंचे और दूसरी तस्वीर जब शिंदे घायलों से मुलाकात करने पहुंचे उन्होंने घायलों का हाल चाल जाना और साथी भरोसा दिया कि हर संभव मदद की जाएगे अब भी रेस्क्यू उप्रेशन जारी है आपको बता दे कि इस हादसे की वज़े से तीन लोगों की मौत हो चुकी है 14 लोगों का रेस्क्यू उप्रेशन अब तक किया गया और ये रेस्क्यू उप्रेशन अब भी जारी है तस्वीरे देखि आप ये जहां हादसा हुआ वहाँ टीम मौजूद है रेस्क्यू उप्रेशन किया जा रहा है और सूशन मिलते ही देर-रात सीम शिंदी भी वहाँ पहुंचे घटना इस्तल का जायजा लिया आप देख रहें कि अभी भी बचाव कारे जो है यह रेस्कु टीम कर रही है इसमें जो मुर्तु है उनको शासन के बोर से पातलाक रुपे की मदद दी जाएगी और जो घायल है उनका पूरा इलाज जो है यह सरकार के बोर से किया जाएगा